हिंदी सिनेमा में गणपति उत्सव की परंपरा दादा साहेब फाल्के ने ही शुरू की थी। उनके घर पर पांच दिन के गणपति विराजमान होते थे। दादा साहेब फाल्के के बाद उनके बेटे और बहू गणपति उत्सव की परंपरा को आज भी हर्ष और उल्लास के साथ मनाते हैं। दादा साहेब फाल्के के बाद गणपति उत्सव का महोत्सव Bollywood के पहले शोमैन राज कपूर ने मनाना शुरू किया था। आर के स्टूडियो बनने के बाद उन्नीस सौ इक्यावन से राज कपूर ने चेंबूर में गणपति का त्योहार मनाना शुरू किया। आर के स्टूडियो में दस दिनों तक गणपति उत्सव की धूमधाम रहती है। गणपति बप्पा मोरया के नारों से पूरा स्टूडियो गूंजने लगता है। उस समय के सभी हीरो, हीरोइन, गीतकार, संगीतकार, प्रोड्यूसर, डायरेक्टर राज कपूर के स्टूडियो में आते और भजन कीर्तन के साथ बप्पा का गुणगान करते। राज कपूर के साथ नरगिस दस दिनों तक गणपति में आने वाले भक्तों का स्वागत सत्कार करती और गणपति विसर्जन में Bollywood का मेला लग जाता। राज कपूर जब तक जिंदा रहे ये परंपरा चलती रही। उनके बाद रणधीर कपूर, ऋषि कपूर और राजीव कपूर ने भी गणपति बप्पा को आर के स्टूडियो में बुलाया। उनके प्रति अपनी भक्ति भाव प्रकट किए।
तेरी भक्ति तो वरदान है, जो कमाए वो धनवान है।
आर के स्टूडियो के बाद राजकमल स्टूडियो गणपति उत्सव का मंदिर बन गया था। हिंदी सिनेमा का दूसरा बड़ा नाम वी शांताराम जी का है। उन्होंने भी गणपति बप्पा के चरणों में अपनी श्रद्धा सुमन अर्पित किए। राजकमल स्टूडियो में भी दस दिनों तक गणपति उत्सव की धूमधाम रहती है और हिंदी और मराठी कलाकारों का संगम होता है। गणपति बप्पा मोरया की आवाज वी शांताराम के राजकमल स्टूडियो से निकलकर जितेंद्र और एकता कपूर के ऑफिस तक पहुंच गई। एकता कपूर का Bollywood में टीवी सीरियल इंडस्ट्री पर एक छत्र राज है, लेकिन उनके ऑफिस में shree ganesh का राज चलता है। जितेंद्र और एकता कपूर गणपति बप्पा के परम भक्त हैं। वो ganesh chaturthi के पर्व को आनंद उत्सव की तरह मानते हैं। यहाँ भी बप्पा मोरया की आरती दस दिनों तक होती है। Bollywood और टीवी सीरियल के सभी कलाकार एकता कपूर के बप्पा को देखने और अपनी आस्था प्रकट करने आते हैं। गणपति बप्पा की शोभा यात्रा आगे बढ़ती है और Bollywood के भाईजान सलमान खान के घर तक पहुंचती है। सलमान खान के घर में भी गणपति जी का स्थापन होता है। सलमान खान की मां सलमा खान मूल रूप से मराठी हिंदू परिवार से हैं, इसलिए बप्पा के आगमन से विसर्जन तक के सभी कार्यक्रम पारंपरिक मराठी रीति रिवाज से मनाए जाते हैं। सलमान खान के घर बप्पा के दर्शन करने वालों की भीड़ लगी रहती है। सब लोग भक्ति भाव से गाते हैं।
नाना पाटेकर भी विघ्नहर्ता को घर बुलाकर अपने घर, समाज और देश के विघ्न दूर करने की प्रार्थना करते हैं। नाना पाटेकर गणपति उत्सव को परिवार की सीमा में रहकर मनाते हैं। इसमें Bollywood का तड़का नहीं लगाते, लेकिन मराठी पृष्ठभूमि से जुड़े लोगों का स्वागत करते हैं, क्योंकि नाना पाटेकर मराठी फिल्म, मराठी साहित्य और मराठी संगीत के प्रति समर्पित हैं। इसलिए वो अपने गणपति से मराठी परंपरा के उत्थान की विनती करते हैं, लेकिन वो अपने कर्म और धर्म का प्रचार नहीं करते। इसलिए नाना पाटेकर के गणपति सादगी के प्रतीक होते हैं। भगवान तो भाव के भूखे होते हैं। बप्पा को जो भक्त जिस भाव से बुलाता है, गणपति उसी क्षण उसके मन मंदिर में प्रकट हो जाते हैं। Bollywood में गणपति बप्पा का उत्सव मानने वालों में एक भक्त का नाम और है। हिंदी सिनेमा उसे सोनू सूद के नाम से जानता है। Bollywood में सोनू सूद की पहचान एक सफल आर्टिस्ट के रूप में होती है, लेकिन इससे अलग भी उनकी एक पहचान है। ये पहचान सोनू सूद को कोरोना लॉकडाउन के मुश्किल समय में मिली थी। सोनू सूद के घर ganesh chaturthi के शुभ अवसर पर प्रथम पूजनीय देवता shree ganesh जी का आगमन होता है। सोनू सूद भी गणपति बप्पा को बड़ी श्रद्धा से घर में बुलाते हैं, उनकी पूजा और सेवा करके पुण्य कमाते हैं। फिर बप्पा के विसर्जन में भावुक होकर यही गीत गाते हैं। शिल्पा शेट्टी अपने बप्पा को फिल्मी पात्र बनाकर उनकी लोकप्रियता में चार चांद लगाती हैं। शिल्पा शेट्टी ने गणपति के पर्व को Bollywood का महापर्व बना दिया है। MSK Digital गणपति उत्सव के आनंद में अपने दर्शकों को शामिल करना चाहता है और विघ्नहर्ता से यही कामना करता है कि सभी के विघ्न हरें। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज हमारे चैनल MSK Digital को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स और शेयर करें। नमस्कार, धन्यवाद।